नमस्कार, मैं हूं हरप्रीत कौर और स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे इस लाइव सत्र में। आप हमें देख रहे हैं हमारे ई विद्या चैनल नंबर 10 पर और साथ ही साथ हमारे YouTube channel NCERT official पर। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं ये लाइव इंटरैक्शन जिसमें हम कक्षा दसवीं के छात्रों के लिए हिंदी में एक टॉपिक लेकर आए हैं। जी हाँ, हम आज सीखेंगे दूसरे अध्याय में पद मीरा। ये हमारा आज का टॉपिक और अगर आपके भी इस टॉपिक से जुड़े हुए, इस विषय से जुड़े हुए कोई भी प्रश्न है तो आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। हमारा फ़ोन नंबर है double eight double zero double four zero double five nine. इसके अलावा आप अपने क्वेश्चंस, अपने feedback, अपने सजेशंस, कोई भी आपके डाउट हैं, आप हमें ईमेल पर भी भेज सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है D T H dot class ten at C I E T dot N I C dot in. और आज इस दूसरे अध्याय यानी पद मीरा पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ हैं हमारे एक्सपर्ट, हमारे साथ हैं मिस्टर आशीष कुमार जो हैं ex junior project fellow from department of education and language NCERT और साथ ही साथ at present he is a research scholar university of Delhi में। सर बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, तो दर्शकों, हमने आपको बताया कि आज का हमारा टॉपिक है पद मीरा। इस पर हम अपनी चर्चा की शुरुआत करें इससे पहले हम आपको देना चाहेंगे एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। जी हाँ, इंडिया की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के बारे में। We all are proud of the fact that India has assumed G20 presidency and would convene the G20 Leaders Summit for the first time in the country in 2023. You know, it's a nation deeply committed to democracy and multilateralism, and it always tries to find out pragmatic global solutions for the well-being of all while manifesting the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam. जी हाँ, इस बहुत ही अच्छे से नोट पर हम अपने आज के इस सेशन की शुरुआत करते हैं जो है पद मीरा। हम जानते हैं मीरा थी कृष्ण भक्त और सर उन्होंने बहुत सारे पद लिखे, उन्हें गाया। आज हम क्या सीखने वाले हैं इसमें?
जी, आज जो विषय है हमारा कक्षा दस की किताब स्पर्श भाग दो से है, जिसमें हम मीरा के पद पर चर्चा करेंगे।
जी।
हमारी किताब में दो पद दिए हुए हैं, उस पर आज हम उसकी व्याख्या, उसके अर्थ जो है और उसका आज के संदर्भ में क्या उपयोगिता है उसके बारे में हम जानेंगे। तो उसकी जर्नी शुरू करने से पहले हम एक बार देखते हैं कि हिंदी साहित्य में मीरा कहाँ पर हैं, किस स्थान पर हैं और वहाँ तक पहुँचने में मीरा का क्या योगदान रहा है, इस चीज़ को हम देखते हैं।
जी।
तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हिंदी साहित्य का इतिहास जो है वो कहाँ से शुरू होता है।
हम्म।
तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा जो तय किया गया, आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी के बहुत बड़े आलोचक, लेखक रहे हैं। इसके साथ साथ वो आचार्य भी रहे।
जी। हम्म।
तो उन्होंने हमें जो काल विभाजन करके दिया उसके अनुसार हिंदी साहित्य का इतिहास जो है वो संवत 1050 से शुरू होता है और आज तक माना गया है।
जी।
इसके बाद हम देखते हैं कि इसको तीन भागों में विभाजित किया गया है।
हम्म
सबसे पहला काल जो है आदिकाल, जो 1050 संवत से शुरू होकर 1375 संवत तक जाता है।
हम्म जी।
आदिकाल में आप देखें कि हिंदी की शुरुआत हो रही है, तो हम देखेंगे कि हिंदी की शुरुआत कैसे हो रही है कि पहले संस्कृत भाषा है, उसके बाद पाली, प्राकृत, अपभ्रंश में आते हुए फिर हम हिंदी तक पहुंचते हैं।
हम्म जी।
तो आदिकाल के जो शुरुआती दौर है उसमें हमें अपभ्रंश से मिली-जुली चीज़ें मिलती हैं। उसके बाद जब हिंदी का दौर शुरू होता है तो वहाँ उसे हम आदिकाल के रूप में जानते हैं।
हम्म।
इसके बाद का जो काल है उसे हमने मध्यकाल के नाम दिया है, जिसमें हमें जिसमें हमने दो भागों में बांटकर पूर्व मध्यकाल जिसे हम भक्ति काल के नाम से जानते हैं और उत्तर मध्यकाल जिसे हम रीति काल के नाम से जानते हैं।
हम्म जी।
तो मध्यकाल की जो सीमा है हमारी वो संवत तेरह सौ पचहत्तर और सत्रह से सत्रह सौ तक के बीच में है, जिसमें भक्ति काल को तेरह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ के बीच में रखा गया और रीति काल को सत्रह सौ से उन्नीस सौ के बीच में।
जी। हम्म।
इसके बाद हम देखते हैं कि 1850 में जब ईस्वी में जब भारतेंदु आते हैं तो हम देखते हैं कि गद्य का विकास होने लगता है, तो उसे हमने आधुनिक काल का नाम दिया, जो संवत 1900 से 1904 तक देखा जाता है।
हम्म।
या 1904 हमने चौरानवे इसलिए रखा गया क्योंकि उस समय तक ही शुक्ल जी ने देखा, लेकिन आज के दौर को अगर हम देखते हैं तो आज भी हम इसे आधुनिक काल ही देखते हैं।
आधुनिक काल में है। जी। जी।
तो बच्चों इसमें जो आ रहा है संवत, तो इसे हमें जानना जरूरी है कि संवत और ईस्वी में क्या अंतर है।
हम्म।
आप देखते हैं कि कहीं-कहीं ईस्वी लिखा होता है, कहीं संवत लिखा होता है, तो इसमें अंतर क्या है, इस बात को बच्चों को जानना बहुत ही ज़रूरी है।
जी। जी।
तो ईस्वी में जब हम सत्तावन वर्ष जोड़ देते हैं तो वो संवत का रूप ले लेता है, यानी कि अगर 1050 संवत लिखा हुआ है तो हम नौ सौ सत्तानवे ईस्वी अगर नौ सौ तिरानवे अगर हम देखें तो वो ईस्वी में आ जाएगा।
हम्म। जी। अच्छा।
तो ये जो अंतर है इसमें सत्तावन वर्ष का है, यानी कि संवत जो है वो ईस्वी से सत्तावन वर्ष आगे जोड़कर हम चलते हैं।
हम्म। जी।
इसके बाद हम चलते हैं आगे तो हम देखते हैं भक्ति काल को, क्योंकि मेर, मीरा जो हैं वो भक्ति काल की कवित्री हैं, उन्हें भक्ति काल की एक विशिष्ट कवित्री के रूप में जाना जाता है।
हम्म। हम्म।
तो क्यों जाना जाता है उसको हम देख लेते हैं एक बार।
हम्म।
तो भक्ति काल को हम दो भागों में विभाजित करते हैं, निर्गुण धारा और सगुण धारा में।
जी।
क्योंकि कहीं कहीं पर देखते हैं कि कहीं पर सीधे कवि जो है वो अपने ईश्वर के प्रति सीधी श्रद्धा दिखाता है, ईश्वर को मूर्ति पूजा के रूप में देखता है, सीधे ईश्वर ईश्वर की भक्ति में लीन रहता है, और कहीं पर वो मात्र संकेत मात्र पाकर ही ईश्वरीय भक्ति में लीन रहता है।
हम्म। जी। तो सर निर्गुण धारा जो है वो जो मूर्ति पूजा करते हैं उससे रिलेटेड है?
नहीं नहीं, सगुण जो है वो मूर्ति पूजन से संबंधित है, जिसमें ईश्वर का सीधा रूप देखकर हम पाते हैं कि बच्चों ये बात ध्यान रखनी कि सगुण का मतलब है कि ईश्वर से सीधा संबंध स्थापित करना, और निर्गुण का मतलब है ईश्वर से संबंध स्थापित करना लेकिन समाज को भी उसमें स्थान देना।
जी। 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 ओके। हम्म। जी।
तो इसमें हम देखते हैं कि निर्गुण जो धारा है उसे हमने दो भागों में विभाजित किया गया है।
हम्म।
एक है ज्ञानाश्रयी शाखा और एक प्रेमाश्रयी शाखा।
जी।
तो ज्ञानाश्रयी शाखा में आपने कबीर का नाम सभी ने सुना होगा। तो ज्ञानाश्रयी शाखा में कबीर का नाम बहुत ही प्रतिष्ठा से लिया जाता है, क्योंकि उन्होंने अपने ज्ञान के माध्यम से ही ईश्वरीय भक्ति को भी स्थान दिया और समाज में अपनी स्थिति को भी बना के रखा।
बिल्कुल, जी। हम्म। उनके दोहे आज भी रेलेवेंट हैं, जो हम पढ़ते हैं अपने निजी जीवन में, हम उनका उपयोग भी करते हैं, वो आज भी बहुत रेलेवेंट हैं।
जी बिल्कुल। बिल्कुल, कबीर को तो हमेशा से ही उस स्तर पर रखा गया और जाना गया।
जी।
इस वजह से कबीर को निर्गुण के अंदर हम ज्ञानाश्रयी शाखा में पाते हैं।
जी।
इसके बाद हम देखते हैं कि प्रेमाश्रयी शाखा है, उसमें हम जायसी को देखते हैं।
हम्म। हम्म।
इसके बाद जो सगुण धारा है उसमें दो शाखाएं बांटी गईं, एक है राम भक्ति काव्य धारा और एक है कृष्ण भक्ति काव्य धारा।
जी।
तो जो राम भक्ति काव्य धारा है उसमें हम तुलसीदास को जानते हैं, क्योंकि उन्होंने रामचरितमानस के माध्यम से पूरा राम काव्य को एक विशेष रूप में पूरे समाज में स्थापित किया और आज भी हर कोई राम रामचरितमानस को ही उच्चारण करता है और पाठ करता रहता है।
जी। रचना की, जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो इसलिए हम तुलसीदास को बहुत ही आदर और सम्मान का कवि मानते आए हैं।
जी। अ, सर मुझे करेक्ट कीजिएगा अगर मैं गलत हूँ कि घर पे जब हम पाठ करते हैं तो वो रामचरितमानस का ही होता है, वो रामायण नहीं होती है।
जी जी। जी बिल्कुल, रामचरितमानस का ही पाठ किया जाता है और समाज में हम देखते हैं कि कोई भी ज, मतलब जो भी दोहा गा रहा है तो अधिकतर हम देखते हैं कि या तो कबीर का है या तुलसी का है, क्योंकि वो समाज की उस धारा में जुड़कर आ सामने आए जब लोग गा गा कर सुनाते थे चीज़ों को, उस समय के कवि रहे हैं।
हम्म। जी। बिल्कुल। जी। हम्म।
इसके बाद हम देखते हैं कि कृष्ण भक्ति काव्यधारा, तो कृष्ण भक्ति काव्यधारा में सबसे प्रमुख स्थान जो है वो सूरदास का है।
हम्म। जी।
लेकिन हिंदी में यदि हम कृष्ण भक्ति काव्यधारा में कवित्री का नाम देखते हैं तो हम सिर्फ मीरा को ही पाते हैं।
जी। जी।
अन्य कवित्री भी हुई जिन्होंने कृष्ण भक्ति की, लेकिन मीरा का जो नाम है और जो शुरुआत से मीरा का स्थान जो रहा, क्योंकि मध्यकाल में किसी कवित्री का सामने आना एक बहुत ही दुर्लभ बात मानी जा सकती है।
हम्म।
उस समय पे मीरा सामने आकर हमें कृष्ण की भक्ति को समझा रही हैं, वृंदावन के पूरे वातावरण को हमारे सामने लाकर रख देती हैं। कृष्ण भक्ति में इस तरीके से मीरा ने जो कार्य किया है वो हम देखते हैं कि, क्योंकि सूरदास के यहाँ हम देखते हैं कि बाल कृष्ण का वर्णन है, बाल रूप का जो कृष्ण का बाल रूप है उसका वर्णन किया गया है।
हम्म।
लेकिन मीरा के यहाँ जो है वो कृष्ण के लगभग सभी रूपों का वर्णन किया गया है कि कृष्ण किस तरीके से अपने सत्ता को देख रहे हैं, अपने आसपास के लोगों को देखते हैं, अपने उनके दोस्तों के क्या हाल है, उनकी सखियों के वर्णन जो है वो मीरा के काव्य में बहुत ही अच्छी तरह से हम देख पाते हैं।
जी, और मुझे लगता है सर मीरा बाई की पहचान इससे भी बहुत ज़्यादा बनी क्योंकि जिस तरह के वो माहौल से, समाज से आती थी, रूढ़िवादी राजघराने से, और उसके बाद भी उन्होंने अपनी भक्ति को ऊपर रखा और किसी की नहीं सुनी, अपने ईश्वर पर विश्वास रखा। आई थिंक ये एक बहुत ही बड़ी उनकी उपलब्धि रही।
जी बिल्कुल, अगर हम मीरा के समाज को देखें तो 1503 से 1546 का मीरा का समय रहा।
हम्म। जी।
उस समय में अगर हम भारत की स्थिति देखें या मध्यकालीन भारत की स्थिति हम देखते हैं इतिहास में, तो आक्रमण हो रहे हैं कई सारे, और जो सम, आ, समाज है वो एक रूढ़ी के बंधन में बंधा हुआ नज़र आता है हमको।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और महिलाओं की जो स्थिति है वो उससे भी बदतर है, क्योंकि महिलाओं को घर से बाहर नहीं निकलने दिया जाता है, उन्हें शिक्षा के उस वातावरण में भी नहीं पहुंचाया जाता है जहां पर आज की महिलाओं को पूरी छूट मिली हुई है और पहुंचना भी चाहिए महिलाओं को, लेकिन उस समय को यदि हम देखते हैं तो महिलाओं को नहीं उतनी छूट मिली हुई थी।
जी। बिल्कुल। जी।
तो वहाँ पर भी मीरा ने जिस तरीके से पदों की रचना की और हमारे सामने आज जो उपलब्ध पद हैं उसको हम देखते हैं तो मीरा निश्चित ही बहुत ही आगे देखती थी, आगे की सोच रखती थी।
हम्म। जी। जी।
तो हम एक बार मीरा जी का परिचय देख लेते हैं, मीराबाई का।
जी।
तो मीराबाई का जन्म जो है 1503 ईस्वी में हुआ और इनकी मृत्यु जो है 1546 ईस्वी में हुई।
हम्म।
मीराबाई का जन्म जोधपुर के चौकड़ी या कुड़की गांव में 1503 में हुआ माना जाता है।
हम्म।
तेरह वर्ष की उम्र में मेवाड़ के महाराणा सांगा के कुंवर भोजराज से उनका विवाह हुआ। तो आप देख रहे हैं कि तेरह वर्ष की उम्र में ही उनका विवाह हो गया है।
हम्म। जी।
उसके बाद भी वो उस कविता उस क्षेत्र में पारंगत हैं जो उन्होंने हमें हम तक पहुंचाया है।
बिल्कुल।
उनका जीवन दुखों की छाया में बीता। बाल्यावस्था में ही माँ का देहांत हो गया। विवाह के कुछ ही साल बाद उनके पहले पति, फिर पिता और एक युद्ध के दौरान उनके ससुर का भी देहांत हो गया।
जी।
भौतिक जीवन से निराश मीरा ने घर परिवार त्याग दिया और वृंदावन में डेरा डाल पूरी तरह गिरधर गोपाल कृष्ण के प्रति समर्पित हो गईं।
जी।
तो हम देख रहे हैं कि किस तरीके से उनके जीवन में त्रासदी आ रही है। पहले माता जी का देहांत हो जाता है, फिर पति का, फिर उनके ससुर का। तो जो आ, अंदर से व्यक्ति टूट जाता है वो उनके पद में स्पष्ट रूप से हम देख पाते हैं कि यही कारण है कि मीरा जो है कृष्ण की भक्ति में लीन हो जाती हैं जाकर, और उन्हें एक ये बहुत आसान साधन प्राप्त होता है कि उनको लगता है कि कृष्ण की भक्ति ही एक माध्यम है जिसके माध्यम से वो अच्छे जीवन की कल्पना कर सकती हैं।
बिल्कुल। जी। जी, उनका मन शांत रह सकता है, वो ईश्वर से जुड़ सकती हैं।
जी जी आगे देखते हैं। मध्यकालीन भक्ति आंदोलन की आध्यात्मिक प्रेरणा ने जिन जिन कवियों को जन्म दिया उनमें मीराबाई का विशिष्ट स्थान है। तो हमने देखा कि मध्यकालीन में जिस जिस तरीके का समाज का समाज की स्थिति थी तो वहाँ पर मीरा मीन, मीरा जी का बिल्कुल ही बहुत अच्छा स्थान है।
हम्म। मीराबाई। हम्म।
मीरा के पद पूरे उत्तर भारत सहित गुजरात, बिहार, बंगाल तक प्रचलित हैं। मीरा हिंदी और गुजराती दोनों की कवित्री मानी जाती हैं। तो हम देखते हैं कि क्योंकि मीरा का जो मीरा की जो शादी हुई वो राजस्थान में हुई है और वहाँ पर गुजराती का भी प्रभाव हम उनके पदों में देखते हैं।
हम्म। जी।
हिंदी में जब वो ब्रज में आकर रहने लगती हैं, यानी वृंदावन वाले क्षेत्र में रहने लगती हैं, जो ब्रजभाषी क्षेत्र है, वहाँ पर उनकी काव्य में जो ब्रज भाषा का प्रभाव हम स्पष्ट रूप से देख सकते हैं।
जी।
तो मीराबाई जो है संत रैदास की शिष्या की कुल सात आठ कृतियाँ ही उपलब्ध हैं। मीरा की जो कृतियाँ हैं वो बहुत कम उपलब्ध हो पाई हैं।
हम्म।
ऐसा माना जाता है कि मीरा ने बहुत सारे पद लिखे जो समय के साथ या तो भूल मतलब खो गए या फिर वो प्राप्त ही नहीं हो पाए।
हम्म।
मीरा की भक्ति दैन्य और माधुर्य भाव की है। इन पर योगियों, संतों और वैष्णव भक्तों का सम्मिलित प्रभाव पड़ा है।
हम्म।
मीरा के पद की भाषा राजस्थानी, ब्रज, गुजराती मिश्रित है। वहीं पंजाबी खड़ी बोली और पूर्वी का के प्रयोग भी मिलते हैं। तो अभी हमने देखा कि उनका जो क्षेत्र है वो पूर्वी हिंदी से ना होकर पश्चिमी हिंदी में पाया जाता है। तो पश्चिमी हिंदी में हम पाते हैं कि शौरसैनी हिंदी जो है ब्रज से लेकर राजस्थान और कुछ गुजराती के भी शब्द मिलते हैं मीरा के पदों में, क्योंकि वो स्थान ही है जहाँ पर आप देखते हैं कि राजस्थानी हिंदी और साथ साथ गुजराती का जो मेल है वो हमें इनके पदों में प्राप्त हो जाता है।
जी। हम्म। जी।
इसके बाद जब वो ब्रज के क्षेत्र में जाती हैं तो वहाँ पर ब्रज भाषा का उन पर प्रभाव दिखाई देता है।
हम्म। जी।
तो चलिए हम पद देखते हैं मीरा के।
जी।
तो पहला पद जो है हमारी पुस्तक में वो यह है, हरि आप हरो जन री पीड़ भीर, द्रौपदी री लाज राखी आप बढ़ायो चीर, भगत कारण रूप नरहरि धर्यो आप शरीर, बुड़तो गजराज राख्यो काटी कुंजर पीर, दासी मीरा लाल गिरधर हरो महारी भीर। तो पद में हम देख रहे हैं कि भाषा जो है वो राजस्थानी खड़ी बोली और ब्रज का मिश्रण स्पष्ट रूप से दिख रही है।
हम्म। हम्म।
तो सबसे पहले बच्चों हम इसके पद में जो शब्द आए हैं उसका हम अर्थ एक बार समझ लें तो हमें पद के व्याख्या में बहुत ही आसानी होगी।
जी।
तो पद में जो है हरो का मतलब जो पहली लाइन में है, हरि आप हरो और जन की भीड़, तो इसमें हरो का मतलब होता है कि आप खत्म करो या आप ले लो।
हम्म। जी।
इसके बाद भीड़ का आशय है पीड़ा से।
हम्म।
तो इस पंक्ति का व्याख्या ये हो जाती है कि हरि आप हरो जनरी भीड़, यानी ईश्वर रूपी जो कृष्ण हैं, मीरा उनसे कह रही कि आप मेरे, आप जो जो भीड़ है यानी कि जो पीड़ा है वो आप लोगों की हर रहे हैं, यानी आप सामान्य जन की पीड़ा को हरते आए हैं।
हम्म।
द्रौपदी दी द्रौपदी री लाज राखी आप बढ़ायो चीर। तो द्रौपदी की जब चीर हरण की आपने सबने दृश्य देखा होगा महाभारत में, तो उसमें कृष्ण ने ही द्रौपदी की जो वस्त्र रूपी साड़ी है उसको बढ़ाते गए थे, जिस वजह से उनकी लाज को बचाया जा, जा सका।
जी। जी। बचाया जा जी।
भरत कारण रूप नरहरि धरियो आप शरीर। तो आप देख रहे हैं, आपने इसी प्रकार से अपने भक्त को बचाने के लिए नरहरि यानी सिंह का रूप धारण किया और आपने अपने भक्तों को की रक्षा की।
हम्म।
बूढ़तो गजराज राख्यो काटी कुंजर पीर। जब एक बूढ़े हाथी को ज़रूरत थी तब आपने मगरमच्छ को मारकर उसकी रक्षा की।
हम्म।
यानी कि इस, इस पंक्ति में है गजराज का मतलब है ऐरावत से, यानी जो हाथियों के में सबसे ऊपर जो पाया जाता है।
जी। हम्म।
इसके बाद की लाइन है दासी मीरा लाल गिरधर हरो मारी पीर। तो दासी मीरा लाल गिरधर यानी कि मीरा मीरा और यहाँ पर गिरधर का तात्पर्य कृष्ण से है।
हम्म।
तो मीरा कृष्ण से कह रही हैं कि मैं दासी हूँ आपकी, मेरी भी आप पीड़ा को हरिए, यानी कि हरो मारी पीड़, मारी का मतलब है मेरी, भीड़ से तात्पर्य है पीड़ा का।
जी। जी। हम्म।
तो मीरा का इस पद में सीधा सा कहना यह है कि प्रभु आप पूरे समाज की पीड़ा को हरते आए हैं, तो आप मेरी भी पीड़ा को हरें।
हर लीजिए।
अगला पद देखते हैं, या इससे पहले हम इसके काव्य सौंदर्य को एक बार देख लेते हैं, जिसमें भाव पक्ष में है।
हम्म।
भाव पक्ष यानी कि कवि जो कहना चाह रहा है उसका भाव क्या है, वो किस चीज़ को प्रदर्शित करना चाहता है, उससे तात्पर्य है। तो इस पद में हम देखते हैं कि मीरा की कृष्ण के प्रति भक्ति भावना प्रकट हुई है।
जी।
स्पष्ट है कि कृष्ण के प्रति भक्त रही हैं मीरा, तो उनकी भक्ति भावना स्पष्ट रूप से नजर आती है, क्योंकि लास्ट पंक्ति में हमने देखा ही कि मीरा कह रही हैं कि प्रभु आप मेरी भी पीड़ा को हर लीजिए।
जी।
ईश्वर रूपी कृष्ण के द्वारा भक्तों पर दया करने की आदत पर प्रकाश डाला है। तो देखा कि आपने कृष्ण ने किस प्रकार से द्रौपदी से लेकर ऐरावत के पीड़ा को हरा और उनकी रक्षा की। तो इसलिए लिखा है कि ईश्वर जो है वो भक्तों की पीड़ा को हरते आए हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि कला पक्ष में क्या है, इस ये जो पद है इसके कला पक्ष में क्या है। तो इसकी हम जब भाषा को देखते हैं तो भाषा सरल एवं प्रभाव प्रभाव मुक्त प्रभाव उत्तेजक है, यानी कि प्रभावित करती है हमें बहुत ही तेज़ी से, क्योंकि हम जब इसे पढ़ते हैं तो हम पढ़ते ही चले जाते हैं, लगता है कि बहुत ही आसानी से हम पढ़ ले रहे हैं।
जी। बहुत सुंदर पद है और मन में बड़ी शांति, सुकून और एक खुशी सी होती है इसको पढ़कर।
जी बिल्कुल। काटी कुंजर जो लाइन आई है इसमें अनुप्रास अलंकार है, क्योंकि का और का दो शब्दों में आ रहा है, वहाँ पर अनुप्रास अलंकार होता है।
जी।
पूरे पद में दृष्टांत अलंकार का प्रयोग किया गया है, क्योंकि जिस तरीके से हम पद को पढ़ रहे हैं पूरा हमारे सामने जो इमेज है, जो चित्र हैं वो स्पष्ट होते चले जाते हैं पद के माध्यम से।
हम्म। जी, जी, बिल्कुल।
ब्रज भाषा के शब्दों के साथ साथ राज, राजस्थानी और गुजराती भाषा के शब्दों का प्रयोग मिल रहा है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि मीरा जहाँ से हैं वहाँ पर और जहाँ पर आके ये पद लिख रही हैं, क्योंकि वो ब्रज की भूमि है, वृंदावन है, वहाँ पर उनके पदों में राजस्थानी और गुजराती का प्रभाव स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। प्रत्येक पंक्ति में के अंतिम शब्द में तुकांत है, यानी एक बार यदि हम पिछली पंक्तियों को देखें तो अंतिम शब्द को अगर हम देख रहे हैं तो भीर, चीर, शरीर, पीर, तो ये जो होता है एक से जो शब्द हमें सुनाई देते हैं या हमें प्रतीत होते हैं उसको हम तुकांत शब्दों के रूप में जानते हैं।
हम्म। जी।
इसके बाद हम देखते हैं कि जो शैली है वो उसको गाया जा सकता है, तो गेयात्मक शैली का प्रयोग इन्होंने किया है, क्योंकि ये पद गाए जाते थे उस समय में।
जी।
मीरा खुद गली गली में जाकर प्रभु श्री कृष्ण की भक्ति करती थी, तो वो गा गा कर अपने शब्दों को बताती थी। तो अब हम देखते हैं अगले पद को।
श्याम महाने चाकर राखो जी। तो अब मीरा कह रहे हैं कि श्री कृष्ण से कि श्री कृष्ण श्याम श्याम जो हैं वो श्री कृष्ण के रूप में दिखाया गया, क्योंकि हमेशा हम श्याम रूप जो कहते हैं वो श्री कृष्ण को ही कहते हैं।
हम्म।
तो श्याम महाने चाकर राखो जी, मीरा कह रही हैं कि मुझे अपने पास नौकरी यानी चाकरी के लिए रख लो।
हम्म।
गिरधारी लाला महाने चाकर राखो जी। इस इसमें भी देखिए श्याम के बाद इन्होंने गिरधारी लाला का प्रयोग किया गया किया है, वो श्री कृष्ण के लिए किया है कि श्री कृष्ण मुझे चाकर राखो जी, यानी मुझे नौकरी पर रख लीजिए।
जी।
चाकर रहस्यु बाग लगास्यु नित उठ दस दरहर पारस्यु, यानी इसमें कह रही दरहर का मतलब जो है वो दर्शन से है, लगास्यु का मतलब है वो लगाने से है, पास्यु यानी पाना।
हम्म। हम्म।
तो मीरा इसमें कह रहे हैं कि जब वो आपके सा, मतलब सानिध्य में नौकरी करेंगी या चाकरी करेंगी तो वो निश्चित रूप से वो बाग लगाएंगी और साथ ही साथ जब वो बाग में जाएंगी तो निश्चित रूप से श्री कृष्ण के दर्शन होंगे।
हम्म। जी।
तो यहाँ पर मीरा का जो दर्शन का भाव है वो स्पष्ट हो रहा है कि मीरा चाहते हैं कि कृष्ण के दर्शन होते रहें, भले ही उनके उनके अंदर में नौकरी करनी पड़े या उनके साथ चाकरी करनी पड़े।
जी। हम्म।
वृंदावन री कुंज गली में गोविंद लीला गास्यु, चाकरी में दर्शन पास्यु, सुमरण पास्यु खर्ची। भाव भगति जा, जागिरी पास्यु, तीनों बाता सरसी। इसमें मीरा कह रहे हैं कि वृंदावन की जो पतली गलियां हैं, कुंज गलियां का, कुंज गली का तात्पर्य है जो पतली गलियां हैं, सकरी गलियां हैं, उसमें मैं गोविंद यानी श्री कृष्ण की लीला के गीत गाऊंगी, यानी कि जो पद उनके हैं उनको वो गाएंगी।
हम्म। जी।
चाकरी के माध्यम से वे निश्चित रूप से श्री कृष्ण के दर्शन पाएंगी और उनके सुमरन पाती रहेंगी, यानी कि उनसे उनको देखती रहेंगी, उनके दर्शन पाती रहेंगी।
जी।
भाव भक्ति जागीरी पास्यु, और उनके जो भक्ति का भाव है वो उनमें जागृत जागृत होना रहेगा, होता रहेगा, क्योंकि जब निश्चित रूप से लगातार दर्शन पाएंगी तो वो लगातार ही उनके भक्ति में लीन रहेंगी।
हम्म हम्म। हम्म।
ये तीन बातें हैं जिसके कारण वो मीरा चाहती हैं कि वो उनके अंदर में आ जाएं, उनको उनको श्री कृष्ण रख लें अपने पास, ताकि वो उस चीज़ को जुड़ी रहें उनसे।
जी।
मोर मुकुट पीताम्बर सोहे, गल बैजंती माला। अब मीरा यहाँ पर श्री कृष्ण के रूप के वर्णन कर रही हैं। वो कह रही हैं कि श्री कृष्ण के जो रूप है, मुकुट जो है और वस्त्र जो है, वस्त्र जो है पी, पीले रंग के हैं। पीताम्बर का तात्पर्य पीले रंग से है और गल बैजंती, बैजंती का तात्पर्य फूल से है।
हम्म।
अर्थात मीरा कह रही हैं उनके रूप का वर्णन करते हुए कि श्री कृष्ण के मुकुट और पीले वस्त्र और बैजंती फूलों की माला जो है वो उनको बहुत ही मतलब अच्छी लग रही है, प्रतीत हो रही है।
जी।
वृंदावन में धेनु चरावे मोहन मुरली मुरली वाला।
तो वृंदावन जो है, वृंदावन की गलियों के तात्पर्य है, धेनु का तात्पर्य गाय से है।
हम्म।
तो कह रहे हैं कि वृंदावन में धेनु चरावे मोहन मुरली वाला, जो मुरली धारक किए हुए हैं वो वृंदावन की गलियों में गाय चरा रहे हैं। ऊंचा ऊंचा महल बगान बिच बिच राखूं बारी, सावरिया र दशरण पास्यु पहर कुसुम्बी साड़ी। वो कह रहे हैं कि ऊंचे ऊंचे महल के बीच में वे जो क्यारी है उसका वो ध्यान रखेंगी, सावरिया रे दशरण पास्यु, और वो निश्चित रूप से नियमित रूप से श्री कृष्ण के दर्शन भी पाती रहेंगी। पहर कुसुम्बी साड़ी, और कुसुम्बी रूपी साड़ी जो है वो पहनकर मीरा ये सब काम करेंगी और उनके दर्शन पाती रहेंगी।
जी।
आधी रात प्रभु दशरण दीजियो जमुनाजी के तीरे, मीरा र प्रभु गिरधर नागर हिवड़ो धरो अधीरो। तो मीरा कह रहे हैं कि प्रभु ये जो समय चल रहा है उसमें आप आधी रात को भी दर्शन दीजिए जमुना के किनारे, क्योंकि मीरा के जो प्रभु गिरधर नागर हैं उनके बिना उनका जो हृदय है व्याकुल हो रहा है, बहुत ही व्याकुल हो रहा है।
हम्म।
तो बच्चों आपने देखा कि ये दो पद किस तरीके से मीरा के हैं और जो किस तरीके से पूरा वर्णन प्रस्तुत कर रहे हैं कि मीरा किस तरीके से कृष्ण की भक्ति में लीन थी और किस तरीके से उन्होंने भक्ति को प्रदर्शित किया अपने पदों के माध्यम से।
जी। जी। जी अ, सर आपने इतने सुंदर तरीके से इन पदों का अर्थ हमें समझाया, आपने इतना सुंदर वर्णन किया। हम चाहते हैं आप हमें ये भी बताएं, हमारे दर्शकों को बताएं कि जो छात्र हैं उन्हें अक्सर बहुत तकलीफ़ होती है, मुश्किल होती है पदों को याद रखने में, वो कैसे इसे याद कर कर सकते हैं?
जी। पदों को याद रखने का एक बहुत ही आसान तरीका है कि बच्चे जो पद में आए शब्द हैं उनके अर्थों को बहुत ही अच्छी तरह से समझें, जिससे क्या होगा कि पद की जो व्याख्या का भाव है वो खुलता चला जाएगा।
जी। हम्म हम्म। हम्म।
जी, क्योंकि सबसे भाषा में जो सीखने की बात है वो उसके अर्थ को सीखने की बात है।
हाँ जी।
तो बच्चे यदि शब्दार्थ को नियमित रूप से याद रखेंगे और एक दो बार यदि अभ्यास कर लेंगे तो निश्चित रूप से वे आसानी से इन पदों को याद रख पाएंगे।
जी। जी, तो दर्शकों ये था हमारा आज का लाइव सत्र जिसमें हमने सीखा पद मीरा के बारे में, इतना सुंदर वर्णन हमने सुना और हम उम्मीद करते हैं कि आपने इस सेशन में बहुत ध्यान से इस पाठ का अध्ययन किया, इस अध्याय को सुना। अगर फिर भी आपके कुछ डाउट्स हैं, कुछ क्वेरीज हैं, कुछ रह गई हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं, अपना feedback और सजेशन भी हमें भेज सकते हैं। सर बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे यहाँ आने के लिए और हमें ये पार्ट, ये पार्ट्स अच्छे से समझाने के लिए। और दर्शकों हम ये कहना चाहेंगे कि अब से कुछ ही देर में आप हमारा दूसरा सेशन सुनेंगे जो कि डेमोक्रेसी पर होगा क्लास नाइन के स्टूडेंट्स के लिए। और इससे पहले कि हम अपने सेशन को, इस सत्र को यहीं विराम दें, हम आपको बताना चाहेंगे NCERT की टेक्स्ट बुक्स के बारे में। जी हाँ, NCERT की जो टेक्स्ट बुक्स हैं वो हमारे सेल्स काउंटर पर उपलब्ध हैं। आप नई दिल्ली, कोलकाता, गुवाहाटी, अहमदाबाद, बेंगलुरु से इन्हें खरीद सकते हैं। साथ ही साथ आप इन बुक्स का ऑनलाइन ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हैं हमारी वेबसाइट पर। वेबसाइट है N C E R T books dot N C E R T dot G O V dot in और अगर आप चाहें तो इन बुक्स के पी डी एफ फॉर्मेट को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं ई पाठशाला, दीक्षा और N C E R T website से। फिलहाल हम इस सत्र को यहीं पर विराम देंगे। अब से कुछ ही देर में हमारा दूसरा सत्र शुरू होगा। तब तक के लिए नमस्कार।